हेलो एवरीवन, welcome back. कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। डियर स्टूडेंट्स, अगर आप भी यूपी पॉलिटेक्निक और सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं और अपने एग्जाम को लेकर के चिंतित हैं तो डियर स्टूडेंट्स, आज का ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। कंप्लीट वीडियो को ज़रूर से ज़रूर देख लीजिएगा। डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम आप सभी लोगों को आपके एग्ज़ाम की प्रिपरेशन से रिलेटेड एक बेस्ट स्टडी प्लान प्रोवाइड कराने वाले हैं, जिस स्टडी प्लान का नाम मैंने रखा है one day study plan. Dear students, आप सभी लोगों ने अभी तक बहुत सारे स्टडी प्लान बनाए होंगे, यूट्यूब चैनल्स पर देखा होगा, लेकिन समस्या की बात यह है कि हम अच्छे अच्छे स्टडी प्लान बना तो लेते हैं लेकिन उसको हम फॉलो नहीं कर पाते हैं, कहीं ना कहीं वो फेल हो जाते हैं, जिससे हमारा मनोबल कम होता है और हमारी प्रिपरेशन कहीं ना कहीं बाधित हो जाती है। जैसा कि आपने मेरे द्वारा भी कई बार सुना होगा कि एग्ज़ाम में अच्छे मार्क्स प्राप्त करने के लिए हमें प्रॉपर प्लानिंग की आवश्यकता होती है। एकेडमिक में आप कितना अच्छा कर रहे हैं, आप कितने अच्छे से पढ़ते हैं, आप कितना टैलेंटेड हैं, उसका ज़्यादा इफेक्ट आपके एग्ज़ाम पे नहीं पड़ता है। एग्ज़ाम के कुछ दिन पहले आप कितने बेहतर तरीके से, कितने क्रमबद्ध तरीके से अपने एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करते हैं, उसका आपके एग्ज़ाम पे बहुत ही ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है। कई सारे स्टूडेंट्स लगातार कमेंट सेक्शन में पूछते रहते हैं। अभी मैं स्टडी प्लान भी प्रोवाइड कराने वाला हूँ, वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, कंप्लीट वीडियो को ज़रूर से ज़रूर देख लीजिएगा। मंथन बैच से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन भी इस वीडियो के अंतर्गत आपको देने वाला हूँ, इसलिए कंप्लीट वीडियो को ज़रूर से ज़रूर देख लीजिएगा। कई सारे बच्चे कमेंट सेक्शन में कमेंट करते हैं कि सर अभी तक मैंने कुछ नहीं पढ़ा है, क्या करूं? तो उनके लिए मेरा सिंपल सा जवाब है, क्या करूं, पढ़ो। पढ़ने के अलावा और कोई रास्ता नहीं है, पढ़ना तो पड़ेगा, इसके अलावा कोई शॉर्टकट नहीं है। अगर आपने शॉर्टकट अपनाया तो आपके मार्क्स में भी कटिंग हो जाएगी, वो भी शॉर्टकट में मिलेंगे, जिससे दिक्कत होगी। तो कोई दूसरा रास्ता नहीं है डियर स्टूडेंट्स, कोई जादू यहाँ पर मैं आपको नहीं देने वाला हूँ, कोई जादू आप पकड़ोगे और आप टॉप कर जाओगे, नहीं, पढ़ना तो पड़ेगा। उसी पढ़ने के लिए ही हम प्रॉपर स्टडी प्लान आपको प्रोवाइड कराने वाला हूँ। इस स्टडी प्लान का नाम है dear students one day study plan, one day study plan. अब आप ये देखो कि ये वन डे स्टडी प्लान क्या है और इसका यूज करके हमें अपनी प्रिपरेशन को कैसे करना है। देखो डियर स्टूडेंट, जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि लगभग एक महीने का समय आपके और आपके एग्जाम के बीच में बचा हुआ है। अब जब हम लोग वन मंथ स्टडी प्लान बनाते हैं या फिफ्टीन डेज स्टडी प्लान बनाते हैं या सेवन डेज स्टडी प्लान बनाते हैं, तो कहीं ना कहीं होता क्या है कि हम लगातार एक महीने उसी रास्ते पे चल नहीं पाते हैं और बीच में जब हमारा टाइम टेबल ब्रेक होता है तो हम नया टाइम टेबल बनाते हैं। बात हमारी समझ पा रहे हो। जैसे मान लीजिए अभी मैं आपको प्रोवाइड कराऊं वन मंथ स्टडी प्लान और पूरे एक महीने का शेड्यूल आपको प्रोवाइड करा दूं, तो हम मशीन तो है नहीं भैया, हम और आप मशीन तो है नहीं। कहीं ना कहीं एक महीने लगातार एक ही सिस्टम पे चलने पे कहीं ना कहीं समस्याएं आती हैं और वो टाइम टेबल फेल हो जाता है, तो हम लोग उसको किनारे रखते हैं और नया टाइम टेबल बनाना शुरू कर देते हैं। कहने का मतलब यह है कि जब हम कोई भी स्टडी प्लान बनाते हैं तो अच्छा बनाते हैं, सभी लोग बेहतर बना सकते हैं, लेकिन समस्या की बात क्या होती है कि वो पूरे समय तक फॉलो नहीं हो पाता है। तो इस Study Plan की खासियत क्या है कि आप इसको आसानी से 100% तरीके से फॉलो कर सकते हैं। इस Study Plan को फॉलो करने में आपको कहीं कोई समस्या नहीं होगी, क्योंकि इसमें हम एक-एक दिन को प्लान कर रहे होंगे। इसका नाम है one day Study Plan. One day Study Plan में हम क्या करेंगे, अपना प्रत्येक दिन प्लान करेंगे और प्रत्येक दिन के प्लानिंग के अकॉर्डिंग हम स्टडी करेंगे। आज की जो हमारी प्लानिंग है उसको हम आज ही कंप्लीट करेंगे। अगर हमारी वो प्लानिंग आज कंप्लीट नहीं हो पाई तो कल की प्लानिंग पर, कल की स्टडी पर उसका कोई इफेक्ट नहीं पड़ना चाहिए। जैसे सपोज करिए आज से ही अपनी पढ़ाई को आप स्टार्ट करते हैं, आज से टुडे, आज से ही अपनी क्लास को आप स्टार्ट करते हैं, अपनी पढ़ाई शुरू करते हैं। सपोज करिए कि आज आपको पता है कि 18 फरवरी है 2022, आज से अपनी क्लास को आप स्टार्ट करते हैं। आपको आज करना क्या होगा जरा ध्यान से सुनिएगा, वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर इतना आप सभी लोगों ने कर लिया ना तो आपको इससे बहुत ही ज्यादा प्रॉफिट होगा और ये वन डे Study Plan आपके लिए बेस्ट होने वाला है, इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। आज के लिए आप प्लानिंग करोगे, सबसे पहले सुबह के टाइम आप प्लानिंग करोगे। आप जो है सुबह के टाइम प्लानिंग कर सकते हो, मॉर्निंग में आप प्लानिंग कर सकते हो, नहीं तो सबसे बेस्ट होगा कि आप जो है, ठीक है, आप जो है सभी लोग इस चीज को ध्यान रखेंगे कि जो आप प्लानिंग करेंगे वो रात में कर लेंगे, मॉर्निंग में या नाइट में करेंगे तो ये आपके लिए बेस्ट होगा। ये नाइट में अगर आप प्लानिंग करते हैं तो ये आपके लिए बेस्ट होगा। जैसे कल के लिए हमें Study Plan बनाना है तो आज रात में ही, चलो इसको हटाते हैं, दोनों ऑप्शन हटाते हैं। जैसे हमें यहां पर Study Plan करना है किसके लिए, 19 के लिए, ठीक है, 19 के लिए हमें कल के लिए Study Plan बनाना है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, 18 की नाइट को, 18 की नाइट को ही हम लोग अपनी प्लानिंग करेंगे। रात में क्या करेंगे, अपने आप को टारगेट देंगे। अपने आप को क्या देंगे, टारगेट। टारगेट में क्या देना है कि आपको ये टारगेट देना है कि आज हम अप्लाइड मैथ का ये चैप्टर पढ़ेंगे, आज मतलब कल वाले दिन जिसकी बात हो रही है, तो आज इस चैप्टर को हम कंप्लीट करेंगे अपने इस चैप्टर, मतलब इस सब्जेक्ट का इतना, मतलब हर एक सब्जेक्ट के लिए आप अपने आप को क्या देंगे, टारगेट देंगे। ध्यान से सुनो हमारी बात, मैं क्या कह रहा हूं। आज रात में आप अपने आप को टारगेट देंगे, कल हमें ये ये पढ़ना अपनी क्षमता के अनुसार, और आपको फिर अगले दिन ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्टिव रहना। अगर आप चाहें तो उसमें टाइम भी डिसाइड कर सकते हैं कि इस टाइम से इस टाइम तक हम पढ़ेंगे, लेकिन जब हम टाइम डिसाइड कर लेते हैं तो कहीं ना कहीं उससे समस्या आती है। इसलिए हम आप लोगों से यही कहेंगे टाइम मत डिसाइड करिए, केवल आज की रात आप इतना डिसाइड कर लीजिए कि कल हमें इतने इतने सब्जेक्ट को पढ़ना है और इन सब्जेक्ट के इस पर्टिकुलर चैप्टर को हम अच्छे से प्रिपेयर कर लेंगे, दोबारा से हमको इसको पढ़ने की आवश्यकता ना पड़े। तो ये चीज़ आप करेंगे और उसके बाद अगले दिन, ये 18 की रात को आपने प्लान किया, 19 को आपने इसको अप्लाई करना स्टार्ट किया, 19 को आपने क्या किया, इसको अप्लाई किया। अब जब इसको आप 19 को अप्लाई करेंगे तो अप्लाई करने के बाद जब रात होगी, नाइट में जब आप सोने जाने लगेंगे, सोने के समय आप एनालिसिस करेंगे। ध्यान रखो, सोने के समय आप एनालिसिस करोगे, आप सोचोगे उसके बारे में कि कल जो मैंने खुद से वादा किया था कि इतना इतना मैं आज करूंगा, क्या मैं उसको कर पाया हूं या नहीं। टेंशन नहीं लेना है, टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। बस आपको क्या करना है, सोचना है कि कल की रात आज के लिए जो मैंने प्लानिंग करी थी वो प्लानिंग कहां तक सक्सेस हुई, क्या जो मैंने आपसे खुद से वादा किया था कि मैं इतना इतना पढ़ लूंगा उसको मैं पढ़ पाया या नहीं पढ़ पाया। अगर आप इसमें सक्सेस रहे होंगे, अगर आप में आप इसमें सक्सेस रहे होंगे तो आपका जो एक्साइटमेंट होगा वो बढ़ेगा, एक्साइटमेंट जो है आपका बढ़ेगा और नेक्स्ट डे के लिए आप फिर से उसी रात में प्लान कर लीजिएगा। अगर आपको लगा होगा कि आज हम ज़्यादा प्रोडक्टिव नहीं रह पाए, जितना मैंने खुद से वादा किया था वो मैं पूरा नहीं कर पाया हूं, तो आपको टेंशन नहीं लेना है। आपको ये सोचना है कि हमसे कहाँ कमी रह गई, हमने अपने टाइम को कहाँ वेस्ट कर दिया, जो हमने ही अपनी प्लान को बनाया था और हम ही उस प्लान में फेल हो गए। समझ में आ रही बात ना? तो यही काम, तो अगर ऐसा हो रहा है तो फिर आप अगले दिन उस कमी को सुधारेंगे और लगातार आपके अंदर इंप्रूवमेंट आना शुरू हो जाएगा और आप बेहतर से बेहतर कर पाएंगे। यही काम आपको डेली के डेली करना है। रोज रात में अगले दिन के लिए आपको टारगेट सेट करना है, नेक्स्ट डे आपको उस टारगेट को अचीव करना है, उसके बाद रात में एनालिसिस करना है कि जो हमने खुद के लिए टारगेट लिया है क्या हम उसको टारगेट को कंप्लीट कर पाए या नहीं कर पाए। नहीं, अगर हम उस टारगेट को कंप्लीट कर पाए तो टारगेट को बढ़ाएंगे, नहीं कर पाए हैं तो हम ये देखेंगे कि हमसे कमी कहाँ पर रह जा रही है और नेक्स्ट डे उसको हम लोग कंप्लीट करने का प्रयास करेंगे। यह अगर आप लोग करते हो डियर स्टूडेंट्स, विश्वास करिएगा कि अगर आप लोगों ने इसको एक महीने लगातार फॉलो कर लिया ना, लगातार इस चीज़ को, एकदम आनंद आ जाएगा। और जानते हो ना, पढ़ाई का एक नशा सा चढ़ता है, एक नशा सा चढ़ता है। पाँच छः दिन लगातार जैसे पढ़ेंगे ना, आपको बिना पढ़े नींद ही नहीं आएगी, आपसे रहा ही नहीं जाएगा। इसीलिए इस चीज़ को आपको फॉलो करना आपके लिए बेहतर होगा। I hope आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। सबसे खास बात है कि इसको आप हंड्रेड परसेंट फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि हम जनरली जब टाइम टेबल बनाते हैं, एक महीने का बनाते हैं, इतने बजे से इतने बजे तक ये पढ़ेंगे, ऐसे ये पढ़ेंगे, एक मशीन की तरह हम बना लेते हैं। और जब वो दूसरे दिन फॉलो नहीं हो पाता उसको हम फाड़ के फेंक देते हैं और नया टाइम टेबल बना लेते हैं। तो इस चीज़ से आप यहाँ बच सकते हैं। केवल आपको डेली का रूटीन, जैसे आप कहते हो ना कल हमें क्या क्या करना है, शाम को सोचते हो कल हमें स्कूल जाना है, हमें शादी में जाना है, तमाम चीज़ें आप लोग जो है वहाँ पर मैनेज करते हैं। शादी से एक बात आ रही है याद हमारे कि हमने अभी कहा कि मंथन बैच से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन देंगे। डियर स्टूडेंट्स, मंथन बैच जो है आप लोगों की मंडे से स्टार्ट होगी। कब से?
मंडे से स्टार्ट होगी। रीजन क्या है इसके पीछे? वही शादी वाला है ना। मेरे भी कुछ खास दोस्त हैं जिनकी है शादी और मुझे वहाँ पर जाना अनिवार्य हो गया है, इसीलिए आपकी ये क्लास मंडे से स्टार्ट होगी। तब तक उसके बीच में छोटे मोटे वीडियोस आपको मोटिवेट करना या तमाम चीज़ें मैं आपको प्रोवाइड कराता रहूँगा। लेकिन ये जो मंथन बैच स्पेशल है, देखो मैं चाहूँ तो आज लेक्चर प्रोवाइड करा सकता हूँ, लेकिन क्या होगा बीच में गैप होगा तो अच्छा नहीं लगता है। तब तक के लिए आप सभी लोग जो अपना पुराना सिलेबस एक बार रिवाइज करते रहिए। मंथन बैच की शुरुआत मंडे से होगी। मंडे से हम रेगुलर इस क्लास को लेंगे, जो हमने टाइम बताई है उस टाइम के अकॉर्डिंग। कई सारे बच्चे बोल रहे थे कि सर हमारी जो क्लास है वो पाँच बजे ना करके छः बजे कर लिया जाए, तो अगर आप सिक्स पी एम पर कंफर्ट हैं अप्लाइड मैथ फर्स्ट वाले, तो उसको हम सिक्स पी एम पे रख देंगे और इसको एट पी एम पे रख देंगे, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। इसको इसी पर रहने देंगे। ये लोग कुछ अनकंफर्टेबल हो रहे थे तो इसको हम चेंज कर देंगे, आप परेशान ना होइए। लेकिन मंथन बैच की जो क्लास है वो मंडे से स्टार्ट होगी, बस ध्यान रखिए एक दो दिन का समय और है, तब तक आप लोग अपने प्रीवियस सिलेबस को अच्छे से रिवाइज कर लीजिए। ये Study Plan जो मैंने आप सभी लोगों को डियर स्टूडेंट्स यहाँ पर देखो, कभी भी हम अपने लक्ष्य को निर्धारित कर लें तो डायरेक्ट उस लक्ष्य तक हम नहीं पहुंच सकते हैं। हमें छोटे-छोटे गोल सेट करने होते हैं, छोटे-छोटे स्टेप सेट करने होते हैं। बस हमारा वो जो स्टेप है, हमारा जो डायरेक्शन है वो हमारे गोल के डायरेक्शन में होना चाहिए। अगर उस गोल के डायरेक्शन में हम धीरे-धीरे करके बढ़ रहे हैं तो हम अपने गोल को जल्द से जल्द अचीव कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रखें, हमारा डायरेक्शन हमारे गोल हमारे लक्ष्य की तरफ होना चाहिए। लक्ष्य हमारा इधर है, डायरेक्शन इधर चल रहा है, तो हम अपने लक्ष्य को कभी प्राप्त नहीं कर पाएंगे। और इस चीज़ को हमारे हमेशा ध्यान रखिएगा, to win the game just remain in the game. मैं हमेशा आपसे बोलता हूं कि अगर आपको खेल को जीतना है तो खेल में पार्टिसिपेट करना पड़ेगा, पढ़ने के अलावा और कोई रास्ता नहीं है। इसके अतिरिक्त मैं आपको कोई शॉर्टकट नहीं बता सकता हूं कि बिना पढ़े आप कैसे टॉप कर लें, सो करके आप कैसे टॉप करें, ऐसा कोई रास्ता नहीं। मैं केवल आपको पढ़ने के लिए मोटिवेट कर सकता हूं, पढ़ाने के लिए Study Plan बना सकता हूं, मैं खुद आपको पढ़ा सकता हूं। इसके अतिरिक्त आपको यहां पर कुछ नहीं मिलने वाला है। तो डियर स्टूडेंट्स, फटाफट से आज ही आप Study Plan को फॉलो करें और मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा कि कैस-, हमारे ऐसे कितने स्टूडेंट्स हैं जिनको Study Plan समझ में आया है और वो लोग इसको फॉलो करेंगे। अगर आपको Study Plan अच्छा लगा है तो कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर जरूर बताइएगा, और जो लोग इसको आज से ही फॉलो करने वाले हो मुझे जरूर जरूर बताएंगे। बाकी डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए शानदार रहिए और पढ़ते रहिए।